राजधानी में छह साल बाद टेस्ट मैच, स्टेडियम के पास ट्रैफिक होगा प्रभावित, वीकेंड पर बढ़ेगी भीड़, ट्रैफिक कंजेशन का करना पड़ेगा सामना। नई दिल्ली दिल्ली में आज से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैच शुरू होने जा रहा है। फिरोजशाह कोटला स्थित अरुण जेटली स्टेडियम में होने वाले इस मैच को लेकर भारी उत्साह देखा जा रहा है, क्योंकि दिल्ली में छह साल बाद कोई टेस्ट मैच होने जा रहा है, वह भी विश्व की नंबर 1 और 2 टेस्ट टीमों के बीच। मैच के सारे टिकट बिक चुके हैं और पास के लिए भी मारामारी मची हुई है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि स्टेडियम खचाखच भरा रहेगा। इसे देखते हुए ट्रैफिक पुलिस ने भी स्टेडियम के आसपास ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए जरूरी इंतजाम किए हैं। वैसे तो मैच 5 दिन का है, लेकिन वीकेंड में खासा रश रहने की उम्मीद है। इसके चलते स्टेडियम के आसपास से गुजरने वाले लोगों को शनिवार और रविवार को भी ट्रैफिक कंजेशन का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा वर्किंग डे होने की वजह से आज भी दिक्कत हो सकती है, खासतौर से आईटीओ, दिल्ली गेट, तिलक मार्ग, Mathura road, Sikandra road, Indraprastha road, DDU मार्ग, Kotla road, ring road. Photos Sunil Kataria. Police ने ट्रैफिक मैनेजमेंट के जरूरी इंतजाम किए। मैच के बिक चुके हैं सारे टिकट। जवाहरलाल नेहरू मार्ग, नेताजी सुभाष मार्ग और आसफ अली रोड पर शाम को मैच खत्म होने के बाद जाम लग सकता है। सुबह और दोपहर के समय भी स्टेडियम के आसपास पैदल चलने वालों के मूवमेंट के कारण ट्रैफिक प्रभावित हो सकता है। राहगीरों की सुरक्षा के लिए स्टेडियम के चारों तरफ रेलिंग लगाई गई है। है ट्रैफिक पुलिस ने साफ हिदायत दी है, स्टेडियम के आसपास पार्किंग की सीमित जगह होने के कारण निजी वाहनों से आने वाले लोगों को भी दिक्कत हो सकती से उठाकर जब्त कर लिया जाएगा कि सड़क पर अवैध पार्किंग करने वालों के चालान काटे जाएंगे और ट्रैफिक के मूवमेंट में बाधा डालने वाली ऐसी गाड़ियों को क्रेन।